फ्रेंड्स, आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि अगर आपकी बॉडी बहुत कमज़ोर है और आप अपने मसल्स गेन करना चाहते हैं, साथ में हेल्दी वेट आप बढ़ाना चाहते हैं, तो इसके लिए आप क्या कर सकते हैं। फ्रेंड्स, इसके लिए आपने काफ़ी सारे वीडियोस देखे होंगे और उसके बाद भी आपका वेट गेन नहीं हो रहा, तो आपको बस इस वीडियो पर यकीन करके इस वीडियो को पूरा देख लेना है और इस वीडियो में बताए गए टिप्स एंड ट्रिक्स को फॉलो कर लेना है, क्योंकि इस वीडियो में हम आपको वेट गेन करने वाले और मसल्स बनाने वाले फूड्स बताएंगे और उन्हें लेने का सही तरीका भी बताएंगे और इसी के साथ में कुछ ऐसी एक्सरसाइजेज भी आपको बताएंगे जिन्हें अगर आप फॉलो करते हैं तो आपके मसल्स काफ़ी अच्छे से गेन होने लगेंगे। क्योंकि अगर आप पतले दुबले रहते हैं तो आप अंदर से कॉन्फिडेंट भी महसूस नहीं करते हैं और लाइफ में बहुत सारे कामों में आप कमज़ोर बॉडी और कम कॉन्फिडेंस होने की वजह से पीछे रह जाते हैं। तो आपको लाइफ में कॉन्फिडेंट बनने के लिए और अलग अलग अचीवमेंट्स हासिल करने के लिए भी एक हेल्दी बॉडी का होना काफ़ी ज़रूरी है। तो अगर आप मसल्स गेन करना चाहते हैं और अट्रैक्टिव दिखना चाहते हैं तो इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देख लेना। और अगर आप फिटनेस रिलेटेड ऐसी ही वीडियोस देखना चाहते हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर कर लें अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है। तो अब हम आपको मसल्स गेन करने के लिए और हेल्दी वेट बढ़ाने के लिए पांच ज़रूरी बातें बताएंगे और उसके बाद अलग अलग सात एक्सरसाइजेज भी आपको बताएंगे, तो ध्यान से वीडियो देखते रहिए। नंबर एक, ईट मोर ऑफन, यानी कि आपको दिन में ज़्यादा बार और हर तीन से चार घंटे बाद कुछ हेल्दी खाना है। साथ ही आपको अपनी डाइट में कैलोरीज को सरप्लस में रखना है, तभी आप अपना हेल्दी वेट गेन कर पाएंगे। और जितनी कैलोरीज आप अपने दिन भर के कामों में खर्च करते हैं उससे ज़्यादा कैलोरीज आपको पूरे दिन में अपनी डाइट से पूरी करनी है, तभी आप हेल्दी वेट गेन कर सकते हैं। जिसमें आप ब्रेकफास्ट से तीन घंटे बाद स्नैक्स ज़रूर लें और लंच से तीन घंटे बाद भी आपको स्नैक्स में ज़रूर कुछ ना कुछ लेना है। यानी कि अगर आप दिन में तीन बार डाइट लेते हैं तो आपको हेल्दी वेट गेन करने के लिए दिन में चार से पाँच बार डाइट लेनी है, यानी कुछ ना कुछ हेल्दी खाना है। नंबर दो, पिक लो वॉल्यूम food, यानी कि आपको अपनी डाइट में ऐसी चीज़ों का इस्तेमाल करना है जिन्हें खाने से आपको प्रोटीन भी मिलता रहे और आपका पेट भी ज़्यादा ना भरे। क्योंकि अगर आप ज़्यादा भारी खाना अपनी डाइट में खाएंगे तो आप दिन में चार से पाँच मील पूरी नहीं कर पाएंगे और चार से पाँच मील दिन में लेना काफ़ी ज़रूरी है वेट गेन करने के लिए। इसीलिए आपको लो वॉल्यूम यानी कि हल्के खाने का इस्तेमाल करना है अपनी डाइट में, जिसमें आप nuts, cheese, dry fruits, peanut butter, brown bread या फिर आप वे प्रोटीन का इस्तेमाल कर सकते हैं। फ्रेंड्स, इन्फॉर्मेशन अच्छी लग रही है तो प्लीज़ वीडियो को एक लाइक ज़रूर कर दें। नंबर तीन, इनकॉर्पोरेट योर मील, यानी कि आपको अपने दिन भर की मील्स में हाई प्रोटीन वाले फूड्स लेने हैं, क्योंकि जितना ज़्यादा प्रोटीन और कार्ब्स वाली चीज़ें अपनी डाइट में आप लेंगे उतना ज़्यादा आपके मसल्स गेन होंगे। क्योंकि जिम के दौरान जब आप हैवी वर्कआउट करते हैं तब आपके मसल्स ब्रेक डाउन होते हैं, तो उसके बाद आपको अपने मसल्स रीबिल्ड करने के लिए हेल्दी मील लेनी होती हैं जिनमें प्रोटीन काफ़ी ज़रूरी होता है। और उसमें आपको ये भी ध्यान रखना होता है कि आप हेल्दी प्रोटीन वाली चीज़ें ही लें, जैसे कि एग्स, चिकन, बीन्स। और अगर आप वेजिटेरियन नहीं हैं तो आप रेड मीट का इस्तेमाल भी कर सकते हैं अपनी डाइट में, क्योंकि 100 ग्राम लीन रेड मीट लेने पर 70 ग्राम प्रोटीन आपको मिलता है। इससे अलग रेड मीट में आपको क्रेटीन, जिंक, आयरन, विटामिन्स इस तरह के सभी मसल्स बनाने वाले न्यूट्रिएंट्स आपको मिल जाते हैं। और अगर आप अपनी डाइट में रेड मीट नहीं ले सकते तो आप प्रोटीन पाउडर का भी इस्तेमाल अपनी डाइट में कर सकते हैं। नंबर चार, केसीन बिफोर बेड, यानी जब आप रात को सोने के लिए जाएं तो उससे 30 मिनट पहले आपको केसीन फूड अपनी डाइट में लेना है। केसीन एक तरह का प्रोटीन होता है जिसके अंदर काफ़ी सारे अमीनो एसिड्स आपको मिल जाते हैं और इसीलिए केसीन का इस्तेमाल बॉडी बिल्डिंग में काफ़ी ज़्यादा होता है। स्टडीज़ में ये पता चला है कि अगर आप केसीन फूड सोने से पहले लेते हैं तो तब आपकी बॉडी को सोते टाइम भी अच्छी मात्रा में अमीनो एसिड्स मिलते रहते हैं और जिसकी वजह से बॉडी बिल्डिंग में भी काफ़ी ज़्यादा इसका इस्तेमाल होता है। और केसीन लेने के लिए आप अपनी डाइट में दूध, दही या फिर चीज़ का इस्तेमाल रात में कर सकते हैं और इससे अलग आप केसीन प्रोटीन पाउडर भी ले सकते हैं। नंबर पाँच, add protein in every meal, यानी कि अगर आप चार से पाँच मील पूरे दिन में लेते हैं तो उन सभी में आपको प्रोटीन की मात्रा ज़्यादा रखनी है मसल्स गेन करने के लिए, क्योंकि प्रोटीन काफ़ी ज़रूरी होता है ह्यूमन बॉडी में मसल मास को बढ़ाने के लिए। तो आप अपनी डाइट में नट्स, योगर्ट यानी कि दही, स्वीट पोटैटो या फिर मिल्क और पैन केक जैसी चीज़ों का इस्तेमाल कर सकते हैं अपनी प्रोटीन की रिक्वायरमेंट पूरी करने के लिए। चलिए अब बात करते हैं वर्कआउट की कि अगर आप दिन भर में हेल्दी डाइट लेते हैं लेकिन अगर आप वर्कआउट नहीं करते तो डाइट आपकी बॉडी को इतने अच्छे से नहीं लगेगी और आपकी बॉडी भी मस्कुलर नहीं बन पाएगी, क्योंकि 70% डाइट और 30% एक्सरसाइज जब आप करते हैं तब आप अच्छे से अपनी मसल्स गेन करके अपना हेल्दी वेट बढ़ा पाते हैं। और ज़्यादा से ज़्यादा मसल्स कम टाइम में बनाने के लिए आपको कंपाउंड एक्सरसाइजेज करनी चाहिए। तो चलिए जानते हैं कि हेल्दी वेट गेन करने के लिए और तेज़ी से मसल्स बनाने के लिए आपको कौन सी सात एक्सरसाइजेज करनी है। एक्सरसाइज नंबर वन, स्क्वाट्स। अगर आप डेली तीस स्क्वाट्स करते हैं तो आपकी लोअर बॉडी मस्कुलर बनती है। नंबर दो, वॉकिंग लंजेस। वॉकिंग लंजेस से आप हेल्दी वेट गेन कर सकते हैं और इससे आपके लेग्स के सभी मेजर मसल्स ट्रेन होते हैं और इससे आपकी बॉडी में स्टेबिलिटी, फ्लेक्सिबिलिटी और स्टेमिना भी बूस्ट होता है। नंबर तीन, क्रंचेज। क्रंचेज आपके कोर एरिया यानी पेट के एरिया से एक्स्ट्रा फैट हटाकर आपके पेट को फ्लैट बनाती हैं, आपके एब्स बनाती हैं और क्रंचेज इसीलिए आपको करनी चाहिए क्योंकि आपको मसल्स बनाने के साथ में अपनी बॉडी को एक अच्छा शेप देना भी जरूरी है, तो आप क्रंचेज एक्सरसाइज जरूर करें। नंबर चार, डिप्स। अगर आप डेली वर्कआउट में बीस डिप्स लगाते हैं तो इससे आपके ट्राइसेप्स, चेस्ट और शोल्डर मसल्स ट्रेन होते हैं और आपकी स्ट्रेंथ भी काफी बढ़ जाती है, जिससे आपको हैवी वर्कआउट करने में कोई दिक्कत नहीं आती। नंबर पाँच, पुशअप्स। पुशअप्स बॉडी बिल्डिंग में काफी फेमस एक्सरसाइज है जो आपके अपर बॉडी के लगभग सभी मेजर मसल्स को ट्रेन करती है, जैसे आर्म्स, चेस्ट, बैक और शोल्डर्स। रोजाना तीस पुशअप्स करने से आपका शरीर अट्रैक्टिव और चौड़ा भी दिखाई देने लगता है। नंबर छह, पुलअप्स। पुलअप्स भी पुशअप्स जैसी ही इफेक्टिव एक्सरसाइज है जिसे करने से आपकी अपर बॉडी के काफी सारे मसल्स डीपली ट्रेन होते हैं और इससे आपकी बैक चौड़ी बनती है, जिसकी वजह से आपके बैक के सभी मसल्स भी ट्रेन होते हैं, जिससे आपकी बॉडी में वी शेप आती है। नंबर सात, रनिंग। अगर आप डेली पंद्रह से बीस मिनट रनिंग करते हैं तो इससे आपका स्टेमिना और स्ट्रेंथ बढ़ती है और साथ में आपके लेग्स के सभी मेजर मसल्स इससे ट्रेन होते हैं और नेचुरल तरीके से आपकी भूख भी बढ़ती है, जिससे आप दिन भर में चार से पाँच मील आराम से पूरी कर पाते हैं। तो फ्रेंड्स, अगर आप हमारी बताई गई टिप्स को फॉलो करेंगे तो बहुत ही तेज़ी से आप अपने मसल्स और हेल्दी वेट बढ़ा सकते हैं। और ऐसी ही फिटनेस रिलेटेड वीडियोस के लिए आप इस चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर कर लें अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है। Bye friends, take care.